हमारे पिछले विडियो से हम जानते हैं कि virtual images क्या है virtual image वो image है जो mirror के पीछे एक position में बनती है लेकिन वास्तव में पुव लहाँ नहीं बनती है क्योंकि mirror के पीछे lato rays नहीं पहुंचती plain mirror से बनी images के कुछ properties या characteristics होती है एक characteristic हम पहले ही देख चुके है Plain mirror से बनी image virtual होती है या दूसरी शब्दों में कहें तो वो real image नहीं होती है Plain mirror से बनी image की दूसरी characteristic यह है कि जो image बनती है वो हमेशा erect या upright होती है Example के लिए अगर आप अपनी image को mirror में देखें तो आप देखेंगे कि वो straight या erect है लेकिन क्या यह हमेशा erect ही होगी जरूरी नहीं है यह शायद inverted भी हो सकती है हम inverted को opposite of upright भी सोच सकते है हाँ, एक inverted image को मतलब upside down image होता है Concave mirrors inverted image बना सकते है Plain mirrors inverted image कभी नहीं बना सकते Plain mirror से बनी image की तीसरी characteristic यह है कि वो mirror के दूसरे तरफ की object के same size की होती है Example के लिए अगर किसी व्यप्ति की लंबाई 4 feet है तो image की लंबाई भी 4 feet होगी और अगर हम एक circular coin की plain surface को plain mirror के पास लाएं तो दूनों coin और उसकी image का diameter सेम ही होगा Plain mirror से बनी image upside down नहीं होती लेकिन laterally inverted होती है इससे हमारा क्या मतलब है जब हम हमारा left हाथ हुठाते है तो mirror में जो image है वो अपना right हाथ हुठाती है हमारा left image का right है और उसे तरह हमारा right image का left तो एक image left-right reversal follow करती है Plain mirror से बनी image laterally inverted होती है अब हम हमारे last point पर आते है Finally, बनी हुए image mirror की उसी दूरी पर होती है जितने की object होता है आप इस observation को खुदी verify कर सकते है आपको इसके लिए एक chess board और कोई भी chess piece जैसे की king चाहिए होगा Plain mirror को board के edge पर रखे जैसे की picture में दिखाया गया है King और उसकी image की position को देखिए क्या ये दोनों mirror से same दूरी पर है ठीक है आप प्रतियक के सामने number of squares को गिन सकते है object के लिए सामने seven squares है और image के लिए भी same है आप king को chess board पर कहीं भी ली जा सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या उसकी image हमेशा mirror से उतनी ही दूरी पर है जितना की king है तो ये plain mirror से बनी images के कुछ characteristic थे चलिए इन्हें जल्दी से review कर लेते हैं पहले plain mirror से बनी images virtual होती है real नहीं दूसरी जो image बनती है वो हमेशा erect या upright होती है तीसरी जो image बनती है उसका size mirror से दूसरी और रखे object के size के बड़ाबर होता है और आखिर में जो image बनती है वो mirror से उतनी ही दूरी पर होती है चितनी की object होता है हमारे अगले वीडियो में हम देखेंगे कि plain mirror images के लिए ray diagrams क्या होते हैं और उन्हें कैसे draw करते हैं